उनको रोकने की कोशिश नहीं की। देखे, कॉंग्रेस के अलावा, कॉंग्रेस पार्टी के अलावा ये सब को पता था के निदीज जी जाएंगे। और वो चले गए। जहां तक सवाल है रोकने की, उनको रोकने का। तो Congress ने तो सिंधिया को रोपने कि कोशिश ने की Congress है कमाहट पार्टी है वो किसी को नहीं रोकना चाहती। जो जाना है चला जाए फिंत को बीन ही नहीं रोका गया। जितन पड़ागी उन्हें भी नहीं रोका रहा। सुस्मी साथ देव गई उन्हें नहीं रोका दिया अशोक तमर गए उन्हें नहीं रोका दिया ऐसी एक लंबा सिलसला है कॉंग्रेस किसी को रोकने की कोशिश नहीं करती है जिसे जाना है जाओ कॉंगरेस एक महान पार्टी है जब हम अपनों को रोखने की कोशिश नहीं करते तो नितीज जी को रोखने की कोशिश कैसे कर सकते 24 का एलेक्शन है किस तरीके देखेंग उसको एलाइंस करो तीक है एलाइंस जो ये इंडिया गठवन्दन जब से बना तब से ही गंभीर बीमारी उसे ग्रस्त हो गया तरह तरह के नाना प्रकार के वाइरस इसमें आ गए फिर आईसियू में चला गया और अंत में वेंटीलेटर पर गया और फिर कल नितीज जी ने इसका अंतिम संसकार कर दिया तो अब हिंडिया गठवन्दन का क्या होगा अब तो अंतिम संसकार हो गया कल पटना में नितीज ने का दिया सथाहुल गंदी की यात्र को लेकर क्या कहींगे कॉंग्रेस पाइटी में हमारे ऐसे सब महान समझदार नेता हैं कि एक तरफ देश का दोहजार चॉबिस का महाभारत सज़ रहा है और दूसरी तरफ पूरी पार्टी पॉलिटिकल टूरिज्म कर रही है देशा टन कर रही है एक्चुली हम चॉबिस के बाद सोचेंगे कि हम चॉबिस का चुनाप कैसे लड़ेंगे मुझे ऐसा लगता है कि हम उन्तिस की बात उन्तिस की तयारी कर रहे हैं चॉबिस की तयारी करते तो यह जो हो रहा है यह नहीं होता सब मुंता बैनेटी की बात करें, वेस्ट बंगाल में राहुल जी की यात्रा है, सीटों के बटवारों को लेकर अभी तक कोई भी फैसला नहीं हुआ हुआ है, किसकी सीट का बटवारा, कौन सी सीट है, कौन दे रहा कॉंग्रेस को सीट है, इन हालातों में कुई सीट देगा सीट उसे दी जाती है जिसके पल्ले में कुछ हो बिन मांगे मोती मिले मांगे मिले न भीक ये सक्ता का खेल है सियासत और सक्ता की शत्रंज में वही जीता है जिसे दाव खेल लाता है सब बिहार के बाद करें हैं बिहार में लालू को टक्कर देना आसान रहेगा नितीश जी को लेकिन नितीश जी में सौदूराईया हैं लेकिन एक बुण है कि वो इमानदार आत्मी है और उनके उपर ब्रस्ताचार कारूत रहे हैं